नमस्कार। पिछले कुछ वीडियो में हम बात कर रहे हैं सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रियाओं के अंतर्गत उद्विकास, क्रांति और प्रगति के बारे में। उसी को आगे बढ़ाते हुए इस वीडियो में हम बात करेंगे विकास या डेवलपमेंट के बारे में। जब हम समाजशास्त्र की बात करते हैं तो इसके अंतर्गत विकास एक नई अवधारणा है। यह अवधारणा प्रगति की तरह वांछित दिशा में परिवर्तन की ओर संकेत देती है। विकास एक संदर्भ और सापेक्षिक अवधारणा है। विकास को समझने के लिए अब हम बात करते हैं इसकी अर्थ और परिभाषाओं के बारे में। योगेंद्र सिंह विकास को परिभाषित करते हुए लिखते हैं कि समाज के सदस्यों में वांछनीय दिशा में नियोजित सामाजिक परिवर्तन लाने के उपाय को विकास कहते हैं। इन्होंने आगे यह भी लिखा कि अतः विकास की धारणा सामाजिक, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि और राजनीतिक और भौगोलिक परिस्थिति के आधार पर प्रत्येक समाज में भिन्न भिन्न पाई जाती है। मिर्डन विकास को परिभाषित करते हुए कहते हैं कि विकास का अर्थ आधुनिकीकरण के आदर्शों को सामाजिक जीवन में उतारने से है। इनके ही शब्दों में विकास का अर्थ सामाजिक व्यवस्था में उन अनेक अवांछनीय व्यवस्थाओं का सुधार करना है, जिनके कारण अल्प विकास की स्थिति बनी हुई है। ए स्कॉफ के अनुसार माप के पैमाने और संदर्भ के एक निश्चित ढांचे में एक निश्चित प्रकार के परिवर्तनों को बताने वाला शब्द विकास है, जो मूल्यों की एक निश्चित व्यवस्था के अंतर्गत स्पष्ट रूप से एक घटना की परिमाणात्मक वृद्धि का प्रतिनिधित्व करता है। इन्होंने इस परिभाषा में विकास की तीन विशेषताएँ बताई हैं। पहला यह कि विकास ऐसा शब्द है जो निश्चित ढांचे में निश्चित प्रकार के परिवर्तन को स्पष्ट करता है। दूसरी विशेषता यह है कि इस परिवर्तन को पैमाने के द्वारा परिमाणात्मक वृद्धि के रूप में नापा जा सकता है। और तीसरा, विकास मूल्यों से संबंधित होता है। तो इस प्रकार विकास प्रगति से मिलता जुलता है, लेकिन प्रगति व्यापक अवधारणा है और विकास निश्चित अवधारणा। प्रगति की अवधारणा औद्योगिक क्रांति के युग से जुड़ी हुई है और विकास नवीन अवधारणा है। द चैलेंज ऑफ डेवलपमेंट गोष्ठी के अनुसार विकास एक तुलनात्मक अवधारणा है। इन्होंने विकास शब्द का प्रयोग कम आय वाले देशों और पश्चिमी देशों में हो रहे औद्योगिकरण की तुलना करने के लिए किया है। पश्चिमी देश अधिक विकसित हैं तथा कम आय वाले देश कम विकसित हैं।
इसी प्रकार हॉबहाउस भी विकास को परिभाषित करते हुए कहते हैं कि एक समुदाय का विकास मात्रा, कार्यक्षमता, स्वतंत्रता और सेवा की पारस्परिकता में वृद्धि के साथ साथ होता है। इस तरह इन परिभाषाओं के आधार पर यह निष्कर्ष निकलता है कि विकास ऐसी अवधारणा है जो एक समाज, क्षेत्र और जनता की सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक आवश्यकताओं की स्थिति को सापेक्ष रूप में स्पष्ट करती है। विकास को इसकी कुछ विशेषताओं के आधार पर हम ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हैं। विकास की पहली विशेषता होती है सार्वभौमिक प्रक्रिया, यानी सभी समाजों में सभी कालों में विकास की प्रक्रिया होती रहती है। विश्व में जहाँ जहाँ मानव समाज हैं वहाँ वहाँ किसी न किसी रूप में विकास होता रहता है। विकास की दूसरी विशेषता होती है सम्मिश्र अवधारणा या मिक्स्ड कंसेप्ट। विकास एक मिश्रित अवधारणा है जिसमें अनेक क्षेत्रों में परिवर्तन साथ साथ होते हैं, जैसे समाज के विकास में व्यापार, कृषि, उद्योग, शिक्षा, स्वास्थ्य इन विभिन्न क्षेत्रों में प्रगति को सम्मिलित करते हैं। विकास एक संयुक्त प्रघटना है, इनमें मानव जीवन के सभी पहलुओं को सम्मिलित किया जाता है। विकास की तीसरी विशेषता होती है कल्याणकारी परिवर्तन, यानी विकास ऐसा परिवर्तन है जिसमें बच्चों, स्त्रियों, वृद्धों, बीमार, बेरोजगार लोगों, कमजोर वर्गों और अल्पसंख्यकों आदि के कल्याण का ध्यान रखा जाता है। विकास एक मूल्य आधारित परिवर्तन होता है। विकास कार्यक्रमों का उद्देश्य पिछड़े वर्गों, जातियों तथा जनजातियों, ग्रामों और नगरों, महिलाओं, श्रमिकों के कल्याण का होता है, इसलिए यह मूल्यों पर आधारित परिवर्तन होता है। विकास की एक विशेषता समाज सापेक्ष अवधारणा है, यानी विकास की अवधारणा अलग अलग समाजों की सामाजिक सांस्कृतिक आवश्यकताओं, राजनीतिक, आर्थिक एवं भौगोलिक परिस्थितियों के कारण अलग अलग होती है। यह समाजों से संबंधित है, इसलिए इसे समाज सापेक्ष अवधारणा कहा जाता है। विकास की छठी विशेषता चक्रीय कार्य कारण गुण है। सामाजिक व्यवस्था के विभिन्न अंग परस्पर निर्भर होते हैं। किसी एक अंग या अवस्था में विकास का प्रभाव अन्य अवस्थाओं तथा अंगों में परिवर्तन लाता है। अगर बेरोजगारी को रोका नहीं जाएगा तो अन्य समस्याएं जैसे निर्धनता, निरक्षरता, कुपोषण आदि बढ़ेंगे। इसे ही चक्रीय कार्य कारण संबंध कहा जाता है।
जो कि विकास की प्रक्रिया का विशेष लक्षण है। एक में विकास का प्रभाव अन्य क्षेत्रों पर भी पड़ता है। विकास की सातवीं विशेषता है अवांछनीय अवस्थाओं का सुधार। मेडल ने विकास का अर्थ बताते हुए लिखा है कि विकास का अर्थ सामाजिक व्यवस्था में उन अनेक अवांछनीय अवस्थाओं का सुधार करना है, जिनके कारण अल्प विकास की स्थिति बनी हुई है। विकास समाज की अवांछनीय अवस्थाओं का सुधार करता है। विकास की एक और विशेषता उत्तरोत्तर परिवर्तन है। सामाजिक विकास एक अवस्था से दूसरी, फिर तीसरी अवस्था की ओर आगे बढ़ते रहने वाला परिवर्तन है। इसमें विभेदीकरण की वृद्धि सदैव ऊपर की ओर होती है। उत्तरोत्तर परिवर्तन विकास की विशेषता है। विकास की एक अन्य विशेषता लौकिक परिवर्तन है। विकास का संबंध केवल भौतिक जगत के परिवर्तन से है। इसका धर्म, आध्यात्म या अभौतिक जगत से कोई संबंध नहीं होता। और एक और विशेषता जो विकास की है, वह है कि इसका माप संभव है। किसी समाज का विकास कितना हुआ है या वह अन्य समाजों की तुलना में किस क्षेत्र में कितना अधिक या कम विकसित है, इसे मापा जा सकता है। स्कोफ का कहना है कि विकास एक घटना की परिमाणात्मक वृद्धि को बताता है। माप के पैमाने और संदर्भ के एक निश्चित ढांचे में एक निश्चित प्रकार के परिवर्तन को बताने वाला शब्द विकास होता है। सभी समाजों में विकास का कोई न कोई विशिष्ट स्वरूप अवश्य होता है। इसके दो प्रमुख मापदंड हैं। पहला, समाज का जनजातीय या कृषि की अवस्था से औद्योगिक समाज की ओर परिवर्तन तथा दूसरा है आर्थिक परिवर्तन। मिचेल ने विकास की छह प्रमुख कसौटियों के बारे में बताया है। अशिक्षा से सार्वभौमिक शिक्षा की ओर परिवर्तन। दूसरा, एक तंत्र से प्रजातंत्र और सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार की ओर परिवर्तन। तीसरा, कानून के सामने सभी की समानता में वृद्धि। चौथा, राष्ट्रीय प्रभुसत्ता में वृद्धि। पांचवा, धन के केंद्रीकरण से उचित और न्यायपूर्ण वितरण की ओर परिवर्तन। और छठा, स्त्रियों की दासी की स्थिति से साथी की स्थिति में परिवर्तन। इन मापदंडों के द्वारा किसी भी समाज के विकास का मूल्यांकन किया जा सकता है। हॉबहाउस ने सामाजिक विकास की चार मुख्य दशाओं का उल्लेख किया है, जो विकास में सहायक होती हैं और जिसके अभाव में विकास हो पाना संभव नहीं है या बहुत कठिन होता है।
उसके अंतर्गत उन्होंने सबसे पहली जो दशा बताई है, वह बताई पर्यावरण संबंधी दशाएँ। यानी अनुकूल पर्यावरण में समाज तीव्र गति से विकास करता है तथा प्रतिकूल पर्यावरण में विकास की गति धीमी होती है। जैसे भौगोलिक पर्यावरण, प्राकृतिक संसाधन, खनिज पदार्थ, जैव जलवायु, समतल तथा उपजाऊ भूमि का होना विकास के लिए आवश्यक होता है। दूसरी जो दशा उन्होंने बताई वह है जैविकीय दशा। समाज के सदस्य स्वस्थ हष्ट पुष्ट निरोगी, बलवान होते हैं तो समाज के विकास में सहायक होते हैं। कमज़ोर, बीमार, अस्वस्थ जनसंख्या वाला समाज विकास नहीं कर पाता है। समाज की इष्टतम जनसंख्या होती है तो विकास अधिकतम गति से होता है। जन्म दर तथा मृत्यु दर और प्राकृतिक संसाधनों में संतुलन होना आवश्यक होता है। तीसरा दशा उन्होंने बताया मनोवैज्ञानिक दशाएँ, यानी सामाजिक विकास के लिए आवश्यक है कि समाज के लोग मानसिक रूप से विकास के लिए तैयार हों। इसके लिए सदस्यों को बताना होगा कि परिवर्तन के लक्ष्य क्या हैं, उनका लाभ क्या है, उस निश्चित परिवर्तन के अभाव में हानियाँ क्या क्या हैं आदि को बताकर उन्हें विकास के लिए मानसिक तौर पर तैयार किया जा सकता है और मनोवैज्ञानिक दशाओं को विकास के लिए सहायक बनाया जा सकता है। चौथी दशा उन्होंने बताई है सामाजिक दशाएँ। सामाजिक विकास के लिए अनुकूल सामाजिक परिस्थितियों का होना भी आवश्यक है। विकास सामाजिक मूल्यों, प्रथाओं, धर्म, रीति रिवाज, संस्कृति आदि के अनुरूप होगा, तभी समाज के सदस्य सहयोग करेंगे, नहीं तो विकास का विरोध किया जाएगा। इसलिए जिस समाज में विकास करना है उन्हें उस समाज में प्रचलित प्रथाओं, धर्म और संस्कृति के अनुरूप ही विकास का प्रारूप तैयार करना होगा। गुन्नार मिर्डल ने सामाजिक विकास के संबंध में अपने विचार एशियन ड्रामा में प्रस्तुत किए हैं। उन्होंने विकास का अर्थ आधुनिकीकरण के आदर्शों को सामाजिक जीवन में उतारने से लगाया है। मिर्डल लिखते हैं कि विकास का अर्थ सामाजिक व्यवस्था में उन अनेक अवांछनीय अवस्थाओं का सुधार करना है, जिनके अल्प विकास की स्थिति बनी हुई है। मिर्डल का यह भी मानना है कि व्यवस्था का एक समग्र रूप होता है, जिसके विभिन्न अंग परस्पर आत्मनिर्भर और संबंधित होते हैं। किसी एक में परिवर्तन का प्रभाव अन्य में परिवर्तन लाता है। इनके अनुसार किसी एक अवस्था में अगर परिवर्तन ऊपर की ओर होता है तो अन्य अंगों या उप व्यवस्थाओं में भी ऊपर की ओर परिवर्तन होता है। इन्होंने संस्थागत उपागम के द्वारा अध्ययन पर ज़ोर देते हुए कहा है कि अध्ययनकर्ता को यह ज्ञात करना चाहिए कि लोग विकास के कितने उत्सुक हैं, उनकी मनोकामना क्या है, लोग जीवन स्तर, आय आदि में परिवर्तन लाने के लिए कितने उत्सुक हैं। मिडल ने विकास की दशाओं को भी छह भागों में विभक्त किया है। उत्पादन और आय, उत्पादन की अवस्थाएँ, जीवन स्तर, जीवन और कार्य के प्रति अभिवृत्तियाँ, संस्थाएँ और नीतियाँ। भारत में अनेक योजनाएँ वांछित दिशा में परिवर्तन करने के लिए चलाई गई हैं तथा उनको विकास कार्यक्रम नाम दिया गया है। जैसे ग्रामीण भारत में उन्नीस सौ बावन में ग्रामीण विकास कार्यक्रम शुरू किया गया। अनेक आर्थिक विकास कार्यक्रम, स्त्रियों, दलित वर्ग, उद्योग धंधों, कृषि के विकास के लिए अनेक नीतियों को कार्यान्वित किया गया है। राजनीतिक, सामाजिक, शैक्षणिक आदि अनेक विकास कार्यक्रम चलाए गए हैं। सरकार ने अनुसूचित जातियों, जनजातियों आदि के लिए भी अनेक विकास और कल्याणकारी कार्यक्रम चला रखे हैं। विकास कार्यक्रम संयुक्त तथा मिश्रित प्रकटना है। इसमें समाज के अनेक पक्षों का ध्यान रखा जाता है।